Congress और उनके सहयोगी दलों ने कहीं सनातन धर्म के खिलाफ, कभी हिंदू के खिलाफ, कभी भगवान राम के खिलाफ एक के बाद दूसरी टिप्पणी की और दूसरी ओर देश के टुकड़े टुकड़े करने की सोच रखने वाली Tukde Tukde Gang के साथ ये लोग खड़े नजर आए। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे इनके समर्थन में वहाँ लगते रहे, इनके संरक्षण में लगते रहे और इस पे पर्दा डालते रहे। अब एक बार फिर सीमाएं लांघी हैं उस व्यक्ति ने जो कभी बड़े भ्रष्टाचार यूपीए के समय हुआ, उसमें उनका नाम, उनको संरक्षण देने का काम Congress ने किया। आज खुलकर बैटिंग वो Congress के लिए कर रहे हैं और भारत विरोधी, राम विरोधी, सनातन विरोधी सब तरह के बयान चल रहे हैं, देश को बांटने के, उत्तर को, उत्तर और दक्षिण को बांटने के। मेरा सवाल Congress से ये है, आखिर ये शह किसकी मिल रही है, संरक्षण किसका है? क्या Congress इससे सहमत है जो ए राजा कहते हैं, जो डीएमके के नेता कहते हैं, जो बाकी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे Congress के ही समर्थक लगाते हैं? क्या है Congress की सोच? आज देश को स्पष्ट करना होगा, क्या भारत को एक राष्ट्र Congress नहीं मानती? क्या रामद्रोहियों के साथ ये हैं? क्या राष्ट्रद्रोहियों के साथ Congress है? क्या Tukde Tukde Gang का समर्थन ये करते रहते हैं? क्या पाकिस्तान जिंदाबाद लगाना इनके यहाँ पर क्या उसको सही मानते हैं? आखिरकार कब तक Congress चुप रहेगी? इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष को, इनके बड़े नेताओं को जवाब देना ही होगा। आखिर ऐसा क्यों कि चुनाव आते ही देश को टुकड़ों में बांटने की सोच को एक बार फिर गति मिल रही है?